गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज की हैप्पीनेस के क्लास में आप सभी का स्वागत है। बेटा, आज की हैप्पीनेस के क्लास में हम एक कहानी पढ़ेंगे, Meri pahchan. क्या पढ़ेंगे? Meri pahchan. लेकिन ये कहानी शुरू करने के पहले हम सभी क्या करेंगे? माइंडफुलनेस करेंगे, ब्रीदिंग एक्टिविटी करेंगे, ठीक है? तो सभी बच्चे बेटा एक शांत जगह पे आप बैठ जाएं, अपनी कमर को सीधी करें और अपनी आंखें बंद कर लें। जिन बच्चों को आंखें बंद करने में असहज महसूस हो रहा है वो बच्चे आंखें खोलकर सामने की ओर देख सकते हैं, नीचे की तरफ, और अपने हाथ को अपनी गोद में रख सकते हैं, अपने पैरों में रख सकते हैं और डेस्क पर भी रख सकते हैं। अब बेटा आप अपनी आती जाती सांसों पर ध्यान देंगे, कौन सी सांस हल्की है और कौन सी सांस भारी है। आप जल्दी जल्दी सांस लेने की कोशिश नहीं करेंगे, ठीक है? आपकी जैसे नॉर्मल सांस आ जा रही है उस पर ध्यान देंगे। कुछ सांसें हल्की भी हो सकती हैं और कुछ भारी, कुछ ठंडी व कुछ गर्म भी हो सकती हैं। आप बहुत अच्छा फील कर रहे होंगे, बहुत रिलैक्स सा फील हो रहा होगा। बिल्कुल शांत होके अपनी सांसों पर ध्यान देंगे। और बेटा ये प्रक्रिया हम दो से तीन मिनट के लिए करेंगे। उसके बाद रिलैक्स होकर ये कहानी सुनेंगे। ओके, रिलैक्स मोड में आ जाएं बेटा आप सब। चलिए अब हम कहानी सुनते हैं। कौन सी कहानी? Meri pahchan. Ford एक बड़े उद्योगपति थे। कौन बेटा? फोर्ड। फोर्ड एक बड़े उद्योगपति थे, फिर भी अपने ऑफिस और फैक्ट्री में बिल्कुल साधारण कपड़ों कपड़ों में आते जाते थे। यह देखकर उनके सभी कर्मचारी बहुत आश्चर्य करते और आपस में बातें करते कि बॉस के पास इतना पैसा है फिर भी वो इतने साधारण कपड़ों में ऑफिस आ जाते हैं। बेटा ये आज के ज़माने में ये सारी चीज़ें बहुत देखी जाती हैं कि अगर पैसा है, अगर उसने साधारण कपड़े पहन लिए तो सबके मन मन में यही आ रही थी कि इतना कंजूस है, कैसे कपड़े पहन के आ रहा है। तो आप सबके मन में भी ये सारी बातें चल रही होंगी, है ना? मतलब उनके ऑफिस के सारे लोग बहुत ताज्जुब करते थे कि इतने बड़े आदमी हैं और ये इतना साधारण, इतना मामूली सा कपड़ा पहन के ऑफिस आ जाते हैं। एक दिन उनकी सेक्रेटरी ने हिम्मत करके उनसे कह दिया, सर आपके पास इतना पैसा है कि आप सारी दुनिया से एक से बढ़कर एक कपड़े मंगवा सकते हैं, फिर भी आप इतने सादे कपड़ों में ऑफिस क्यों आ जाते हैं? हेनरी फोर्ड मुस्कुरा दिए और बोले, यहाँ सब जानते हैं कि मैं कौन हूँ। मैं महंगे कपड़े पहनकर सबको यह दिखाने की चिंता क्यों करूं कि मैं हेनरी फोर्ड हूं। कुछ दिनों बाद हेनरी फोर्ड वर्ल्ड टूर पर गए। वे बहुत सी जगहों पर गए, लेकिन उन्होंने साधारण साधारण यानी मामूली कपड़े ही पहन रखे थे।
उनकी सेक्रेटरी ने उनसे कहा, सर, आपको यहाँ कोई नहीं जानता है, इसलिए आपको महंगे और अच्छे कपड़े पहनना चाहिए। हेनरी फोर्ड फिर मुस्कुरा दिए और बोले, मैं पहनावे की चिंता क्यों करूं, और वह भी उन लोगों के लिए जो मुझे जानते ही नहीं हैं। तो बेटा, ये कहानी आप सबने सुनी, आप सबके मन में कुछ ना कुछ सवाल चल रहा होगा, है ना, कि हमारी सबकी पहचान किससे होती है? हमारे व्यक्तित्व से होती है, हमारे कपड़ों से, हमारे दिखावे से नहीं होती ना। आप सबको पता है ये चीज़ें। तो आप इस कहानी को, कहानी से क्या सीखा? आपके मन में बहुत सारी बातें चल रही होंगी। तो बेटा, एक सवाल मैं पूछना चाहूँगी आप सबसे, क्या समाज में उन सभी लोगों की पहचान होती है जो अच्छे महंगे ब्रांडेड वैरायटी वाले कपड़े पहनते हैं? कि किसी भी व्यक्ति की पहचान उसके अच्छे कपड़ों से की ही मोहताज नहीं है? तो आप मुझे इसका जवाब देंगे बेटा, ठीक है, कि क्या समाज में उन्हीं लोगों की पहचान होती है जो अच्छे कपड़े पहनते हैं, या जो मामूली कपड़े पहनते हैं उनकी पहचान नहीं होती है? दूसरा सवाल ये भी आप मुझे बताएंगे बेटा कि किन किन आधारों पर कोई व्यक्ति समाज में अपनी पहचान बना सकता है? तीसरा सवाल, आप अपनी पहचान बनाने के लिए क्या प्रयास करेंगे? चौथा सवाल, कोई एक नाम बताओ जिसकी कोई पहचान है तथा जिनसे आप प्रभावित हैं। यह भी बताओ कि उनकी पहचान की मुख्य वजह क्या है। तो बेटा, ये चार सवाल मैंने आप सभी से पूछे और ये कहानी बहुत अच्छी है, आपके मन में भी बहुत सारे सवाल चल रहे होंगे, ठीक है। आप सभी इसका जवाब मुझे ऑडियो में और वीडियो में बनाकर मेरे पास भेजेंगे कि आपने इस कहानी से क्या सीखा और आपके क्या विचार हैं इस कहानी को लेकर के। ओके बेटा, बाय बाय, धन्यवाद।